ब्लड शुगर और कोलेस्ट्रॉल ऐसी समस्याएँ हैं जो अनहेल्दी लाइफस्टाइल और डाइट की वजह से बढ़ती हैं। खाने में अधिक तेल या शुगर का प्रयोग इन समस्याओं को बढ़ाने में मदद करता है। जिन लोगों को ब्लड शुगर और कोलेस्ट्रॉल है, उन्हें डाइट में मुख्य रूप से फाइबर को शामिल करना चाहिए। फाइबर न सिर्फ़ शुगर लेवल को कम करता है, बल्कि शरीर को एनर्जी भी देता है। फाइबर रिच फ़ूड शरीर को कई प्रकार से लाभ पहुँचा सकता है। ये प्लांट बेस्ड फ़ूड होते हैं जो आसानी से डाइजेस्ट हो जाते हैं। इससे कब्ज की परेशानी से भी छुटकारा मिल सकता है। चलिए जानते हैं फाइबर रिच फ़ूड के बारे में जो ब्लड शुगर और कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद कर सकते हैं। मेथी के बीज और पत्तियाँ दोनों ही डायबिटीज़ से लड़ने में मददगार है। भरपूर मात्रा में फाइबर होने से पाचन क्रिया धीमी हो जाती है, जिससे शरीर में कार्बोहाइड्रेट्स और शुगर के अवशोषण पर नियंत्रण होता है। ये शरीर में खराब कोलेस्ट्रॉल को घटाते हैं। रात को सोने से पहले मेथी के बीज या सुबह मेथी का पानी लेना बहुत फ़ायदेमंद है। अमरूद में भी खूब फाइबर होता है, इससे कब्ज से भी लड़ने में मदद मिलती है। डायबिटीज़ के मरीजों को अक्सर कब्ज की शिकायत रहती है। ये एक बढ़िया स्नैक्स साबित हो सकता है। अलसी फाइबर का खजाना है। रोज़ाना अलसी के सेवन से दिल की बीमारियाँ कम होती है और स्ट्रोक का खतरा भी कम होता है। ब्लड शुगर लेवल और इंसुलिन सेंसिटिविटी पर भी नियंत्रण करता है। फाइबर से भरपूर भोजन में आपको मक्का ज़रूर खाना चाहिए। इसमें करीब चार प्रतिशत तक फाइबर होता है। आप भुट्टा और कॉर्न खा सकते हैं। सूखे मेवे में खूब फाइबर होता है। आप इन्हें अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। आप मेवा को दूध में डालकर या यूँ ही खा सकते हैं। फाइबर का अच्छा सोर्स गेहूँ का आटा भी है। आप मैदे की जगह गेहूँ के आटे का इस्तेमाल करें। कोशिश करें आटा थोड़ा मोटा पिसा हुआ हो। दालें प्रोटीन के साथ साथ फाइबर का भी अच्छा स्रोत होती है। दालों में पाई जाने वाली कार्बोहाइड्रेट का कुल चालीस प्रतिशत फाइबर ही होता है, जो ब्लड शुगर को कम करने में मदद करता है। एक कटोरी दाल खाने से लगभग पंद्रह ग्राम अधिक फाइबर शरीर में पहुँच जाता है। खासकर मसूर की दाल का सेवन हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। इसके अलावा पपीता, चेरी, तरबूज, हरी पत्तेदार सब्ज़ियाँ, टमाटर, कद्दू के बीज भी डायबिटीज़ के मरीजों को खाना चाहिए। इसके अलावा रोज़ाना एक्सरसाइज भी करनी चाहिए। आजकल किवनोवा खाने का चलन बढ़ रहा है। आप अपने ब्रेकफास्ट में उपमा, पुलाव या कोई सब्ज़ी बना सकते हैं। यहाँ तक कि सलाद में डालकर भी खा सकते हैं। सौ ग्राम किवनोवा में अट्ठाईस ग्राम फाइबर होता है। फाइबर से भरपूर होने के कारण वेट लॉस में मदद करता है। भुना चना छिलके के साथ फाइबर का सबसे अच्छा स्रोत होता है। इसको आप स्नैक टाइम में खा सकते हैं। 100 ग्राम भुना चना में 7.6 ग्राम फाइबर होता है। भुना चना वज़न घटाने में भी मदद करता है। अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो हफ़्ते में दो से तीन एक कप ब्राउन राइस खा सकते हैं, क्योंकि ये फाइबर का स्रोत होता है। एक कप ब्राउन राइस में 5.5 ग्राम फाइबर होता है। होल ग्रेन ब्रेड ये फाइबर और पौष्टिकता से भरपूर होने के कारण ब्रेकफास्ट के लिए सबसे अच्छा विकल्प होता है। आप सैंडविच में व्हाइट या ब्राउन ब्रेड की जगह मल्टीग्रेन ब्रेड ले सकते हैं। दो स्लाइस में 6.5 ग्राम फाइबर रहता है। शुगर लेवल को नियंत्रित करके डायबिटीज़ को कंट्रोल करता है राजमा। जी हाँ आप दाल या करी में राजमा को शामिल कर सकते हैं। एक कप राजमा में 16 ग्राम फाइबर होता है। अंकुरित मूंग दाल तो प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत होता है। अंकुरित मूंग दाल की करी, सब्ज़ी दाल या चाट भी बना सकते हैं। एक कप मूंग दाल में पंद्रह ग्राम फाइबर रहता है। दलिया पौष्टिकता से भरपूर होने के साथ साथ लो कैलोरी होने का वेट लॉस में मदद करता है। एक कप दलिया में आठ ग्राम फाइबर रहता है। ये फाइबर के सबसे अच्छे स्रोतों में से एक है। इससे कोलेस्ट्रॉल लो होने के कारण हृदय भी हेल्दी रहता है। ओट्स से इडली, डोसा, उपमा, खिचड़ी और पुलाव बना सकते हैं। सौ ग्राम ओट्स में टेन पॉइंट सिक्स फाइबर होता है। अधिकतर हरी सब्जियों में सही मात्रा में डाइटरी फाइबर पाया जाता है और साथ ही विटामिन ई भी पाया जाता है, जो एक बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट।
है। ब्रोकली को हाई अकार्बनिक नाइट्रेट के लिए जाना जाता है, जिससे ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है और कसरत अच्छे से करने में मदद करता है। 100 ग्राम ब्रोकली में 2.6 ग्राम डाइटरी फाइबर पाया जाता है। अगली बार आप ब्रोकली को देखेंगे तो आप इसे खरीदना ज़रूर चाहेंगे। काले सेम एक तरह की फली है जिनमें डाइटरी फाइबर भारी मात्रा में पाया जाता है। ये फाइबर के साथ साथ मिनरल्स जैसे कि आयरन और मैग्नीशियम से भरपूर होते हैं। मैग्नीशियम कैल्शियम को तोड़ने का काम करता है, जिससे हड्डियों में अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाता है। आयरन हीमोग्लोबिन प्रोड्यूस करने के लिए जाना जाता है, जिससे खून में ऑक्सीजन का बहाव बना रहता है और ऑक्सीजन की कमी नहीं होती कभी। सोयाबीन में प्रोटीन और सामान्य स्तर पर फाइबर पाया जाता है, जिससे आप डाइट में शामिल कर सकते हैं। सोयाबीन विभिन्न प्रकार के होते हैं, इन्हें आप अपनी पसंद के अनुसार कई तरह से बना सकते हैं। मेटाबॉलिज्म और फैट बर्न करने की बात है तो high fiber diet का होना ज़रूरी है। फाइबर का सेवन भी नियमित रूप से करना चाहिए। एक दिन में ज़्यादा से ज़्यादा तीस ग्राम फाइबर का सेवन करना चाहिए। फाइबर पचने में ज़्यादा समय लगाता है, इसलिए ज़्यादा मात्रा में फाइबर खाने से वज़न बढ़ता है। अगर आप फाइबर से भरपूर डाइट के फ़ायदे जान लेंगे तो आप सेहतमंद रहने की राह पर आ जाएँगे। जैसा कि आपको पता है, अधिकतम बीमारी पेट से शुरू होती है। फाइबर का सेवन नियमित रूप से करने से पेट स्वस्थ रहता है, जिससे अधिकतर बीमारी से दूर रहते हैं। इसीलिए फाइबर के साथ सभी पौष्टिक तत्व डाइट में शामिल करने की कोशिश करें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो ऐसे और अपडेट के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़ने के लिए Like,Share और Subscribe करना ना भूलिए।